मुकीस खन्ना एक प्रशित भाती टीवी एक्टर तथफ फिल्म अभिनेता हैं मुकीस खन्ना का जन्म उन्हें जोन 1958 को मुंबई माराष्ट में हुआ था इन्होंने कई हिंदी टीवी सीरियल और फिल्मों में काम किया है मुकीस खन्ना को मुख्य रुप से सक्तिमान टीवी सीरियल में सक्तिमान और गंगा धर का रोल से जाना जाता है जिसे उन्हें नहीं पहचान मिली उसके बाद उन्होंने धारवाहिक माभारत जो कि साल 1988 में दूरदर्शन पर चलता था इस धरवाहिक में उन्होंने भीस मका किरदान निभाया था उन्होंने टीवी में आने से पहले कई फिल्मों में भी अपनी पहचान बना ली थी 1980 के दशक में उन्होंने वोलिवुड में अपना डेवियू किया और शुरुवात में कई सफल फिल्मों का काम किया था एक के बाद एक फिल्में आ रही थी और मुकेश खन्ना को ऐसा लग रहा था कि कुछ मातपूर होने का समय आ गया है हाला कि किस्मत की बात है एक चमकता हुआ सितारा अचानक धीमा पड़ गया और एक उभरते वी सितारे का रूप लेने वाला कलाकार एक संघर्शक अभिनेता बन गया उनकी मजबूत अभिनय और अनूठी आवाज के साथ मुकेश खन्ना ने ना केवल टीवी में घरों में पहचान बनाई बलके उन्होंने बड़े पर फिल्मों में सफलता की आसा भी की थी दुर्भा के बाश भास अपना पूरा नहीं हुआ और उन्हें सूपर इस्टार बनने से पहले ही एक प्लॉप अभिनेता के रूप में जाना जाने लगा हाला के फिल्मों की आस फलता का शामना करने के बाद उन्होंने फिल्मों को अलुइदा कह दिया और टीवी इंड्रेश्ट्री में एक्टर और निर्माता के रूप में सांदार प्राप्त की माभारत के बाद यह सब बदल गया इसके बाद लोगों से उन्हें खुब प्यार मिला मुकेस नहीं चाहते थे भीस्म का रोल मुकेस खना ने बताया कि वो भीस्म का रोल नहीं करना चाहते थे वो पहले अरजुन, फिर कर्ड और दुर्योधन के किरदार के कोसिस में लगे थे ये रोल पहले ही दूश्रे एक्टरस को मिल गए बाद में उन्होंने भीस्म का रोल मिला और उन्हें इस करदार के लिए हामे भर दी मुकेस को ऑडिशन से पहले अरजुन, कर्ड, कृष्ण या भीस्म में से कोई रोल देने के लिए कहा गया था आखिर में उन्हें भीस्म का रोल मिला और उनके लिए यादगार बन गया शक्तिमान मुकेस का सबसे लोगप्रे करदार है 1997 में सुरू हुआ या शो, उस जमाने में बच्चों के लिए किसी जादुई दुनिया से कम नहीं था M.D.B. के मुताबिक इक सो के 520 एपिसोड प्रशारित हुए थे सक्तिमान और गंगाधर के किरदान में वा बच्चों को तरह तरह की सीख सिखा जाते थे मुकेस ही सो के निर्माता भी थे उन्होंने अपने दोस्ते पैसे लेकर इस शो को सुरू किया था मुकेस कना को दूरदर्शन के बेहत पॉपलर शो शक्तिमान में सबसे जादा जाना जाता है इन्हें B.R. चोपडा के माभारश शो में भीस्म के रूप में भी दर्श को द्वारब बेहत पशंद किया गया है इन्होंने अपने फिल्मिक कर्या के सुरुवात फिल्म रूही से की जो साल 1981 में रिलीज हुई थी इसके बाद उन्होंने कई सारी फिल्मों में काम किया हिंदी फिल्मों के अलावा इन्होंने मल्यालम मराथी और तेलगू सिनेमा में भी काम किया है